नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम उत्तम प्रकाश है और मैं नरकटियागंज बिहार से हूँ। आज हमारे देश में कई तरह की समस्याएँ हैं, जिन समस्याओं से हम जूझ रहे हैं। सबसे पहली समस्या तो भ्रष्टाचार है। बीमारी से लोग परेशान हैं, नौजवानों को रोज़गार नहीं मिल पा रहा है, बूढ़े माँ बाप की सेवा नहीं हो पा रही है, शिक्षा के लिए भी बच्चे परेशान हैं और हॉस्पिटल के आगे लोग बीमारी के कारण मर जा रहे हैं। इस तरह की कई तरह की समस्याएँ हैं, नशाखोरी बच्चे कर रहे हैं। इन सभी चीज़ों से बचना बहुत ज़रूरी है। कांग्रेस अपने सरकार में बहुत कोशिश की पर हो नहीं पाया। भाजपा भी कर पा रहा है लेकिन हो नहीं पा रहा है। मुझे लगता है कि इन सभी समस्याओं के जड़ में बेरोजगारी है। अगर हम देश से बेरोजगारी दूर कर दें तो शायद उम्मीद है कि सभी तरह की समस्याओं का समाधान हो सकता है। अब रही बात कि बेरोजगारी कैसे दूर की जाए। मेरे मन में बेरोजगारी दूर करने के कुछ उपाय हैं जो मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। अगर अच्छा लगे तो इसको आप लोग आगे बढ़ाएंगे। हम अपने दैनिक जीवन में कई तरह की वस्तुओं का यूज करते हैं, प्रयोग में लाते हैं। जिस जिन वस्तुओं के निर्माण में किसी भी तरह का हाई टेक्नोलॉजी का यूज नहीं किया जाता, उसको बनाने में, निर्माण करने में हाई टेक्नोलॉजी नहीं लगता। जैसे मैं आपको बताऊं, आटा, दाल, चावल, दूध, दूध, घी, मक्खन, लस्सी, सब्जी, मसाला, हम दंत मंजन करते हैं, मंजन, साबुन, तेल, जूता, चप्पल, कपड़ा, हीटर, पंखा, कूलर, इस तरह की हजारों वस्तुएं हैं। लकड़ी से बनी हुई वस्तुएं, प्लास्टिक की वस्तुएं, इस तरह की कई तरह की चीज़ें हैं जो हम अपने दैनिक जीवन में समय समय पर यूज करते रहते हैं। इन वस्तुओं के निर्माण में किसी भी तरह के हाई टेक्नोलॉजी का यूज नहीं किया जाता और इसको हर व्यक्ति अपने घर में बड़े आसानी से बना सकता है या लघु उद्योग में हम इनका निर्माण कर सकते हैं। लेकिन आज इन सभी वस्तुओं का निर्माण कंपनी कर रही है। लोग रोजगार लोग रोजगार के लिए परेशान हैं, बेरोजगारी है और इन वस्तुओं का निर्माण कंपनी कर रही है। सरकार क्या करे, इन वस्तुओं के निर्माण, उत्पादन, व्यापार का अधिकार आम जनता को दे दे। आम जनता इन चीज़ों का उत्पादन करे, उसको बेचे बाजार में। कंपनी इन चीज़ों का उत्पादन ना करे। कंपनी क्या करे फिर? कंपनी फ्रिज बनाए, कंपनी मोबाइल बनाए, कंपनी लैपटॉप बनाए, company tractor, motorcycle, jeep, car, satellite, ये जो जो चीज़ें आम जनता नहीं बना सकती, जिसमें हाई टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है, उन्हीं वस्तुओं को कंपनी बनाए।
जिन वस्तुओं के उत्पादन में टेक्नोलॉजी की आवश्यकता ही नहीं है, टेक्नोलॉजी की ज़रूरत ही नहीं है, उसको कंपनी क्यों बना रही है? वो तो आम जनता का अधिकार है, आम जनता को बनाना चाहिए। अगर सरकार सिर्फ इतना कर दे कि इन वस्तुओं को आम जनता बनाएगी तो घर घर में लघु उद्योग खुल जाएगा और लोग बड़े आराम से अपने घर में उत्पादन करके अपनी ज़िंदगी को बहुत आसानी से जी सकते हैं। बेरोजगारी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी देश से। और बेरोजगारी ख़त्म हुआ तो हर व्यक्ति के पास पैसे होंगे और रोजगार के लिए भटकना नहीं पड़ेगा, रोजगार के लिए अपने घर को छोड़ के बहुत दूर नहीं जाना पड़ेगा। जब घर में पैसा होगा तो स्वास्थ्य भी धीरे धीरे ठीक हो जाएगा, क्योंकि बेरोजगारी के कारण स्वास्थ्य गिर जाता है। हम टेंशन में रहते हैं, तनाव में रहते हैं, नशाखोरी करते हैं, फिर बीमार पड़ते हैं, फिर आपस में झगड़े करते हैं। और आज देश में आरक्षण की मार चल रही है। नौजवान कह रहे हैं कि हमको ज़्यादा चाहिए, अलग अलग जाति अपना अपना आरक्षण मांग रही है। तो आरक्षण मांगना है तो हम सरकार से ये कहें कि हमको इन वस्तुओं के निर्माण के आरक्षण दे दो कि ये सारी वस्तुएं लघु उद्योग में ही बनाया जाएगा, लघु उद्योग में ही उसको उत्पादन होगा, कंपनी नहीं बनाएगी। आश्चर्य, इस देश में कंपनी चटनी बना रही है, बताइए, कंपनी पापड़ बना रही है, तिलौरी बना रही है, इन सभी चीज़ों को कंपनी बना रही है जो आम जनता आराम से बना सकती है। इसलिए सरकार से ये मांग करें कि इन सभी वस्तुओं को लघु उद्योग के लिए आरक्षित कर दे और कंपनी इन चीज़ों को बिल्कुल ना बनाए। अगर मान लीजिए जूता कंपनी बनाना छोड़ दे तो गली गली में जूते के कारखाने हो जाएंगे, मोची आराम से जूता बना सकता है। अगर मान लीजिए कपड़ा बनाना कंपनी छोड़ दे तो गली गली में दर्जी हो जाएंगे, आराम से कपड़ा कपड़ा सी करके बना सकते हैं, रेडीमेड कपड़ा बंद हो जाए। कितना रोजगार मिलेगा, कितने लोगों को रोजगार मिलेगा। और कंपनी कभी भी रोजगार नहीं देती, कंपनी हजारों लोगों के रोजगार को छीन लेती है, फिर वो दो चार पाँच दस सौ डेढ़ सौ लोगों को रोजगार मिलता है। इसलिए अगर मान लीजिए आज कह दे कि कोका कोला नहीं रहेगा, लोग जूस अपना बनाएं और पिए, तो देखिए आज ये दूध की कंपनी जो है, सुधा है, मदर डेयरी है, ये बंद हो जाए तो गली गली में लोग पशुपालन करके दूध का उत्पादन करके बेचेंगे, घी मक्खन लस्सी बेचेंगे, कमाएंगे पैसा। और फिर बहुत कम बच्चे होंगे जो दसवीं बारहवीं करके आगे उच्च पढ़ाई करना चाहेंगे, क्योंकि उनको रोजगार मिल गया अच्छा खासा। और वो सेलेक्टेड बच्चे होंगे जिनको आप बहुत अच्छी शिक्षा दे सकते हैं। आज क्या है, बच्चे बीए पास कर रहे हैं, एमए पास कर रहे हैं, डिग्रियां उनके हाथ में है, ज्ञान है नहीं, नॉलेज है नहीं।
और जो ज्ञान है वो देश को भ्रष्ट बनाने के लिए उनको मिला है, वो अपने ज्ञान का दुरुपयोग करते हैं। इसलिए सेलेक्टेड बच्चे ही आगे जाएँगे और वो जाकर के देश का सही काम करेंगे। और जो लोगों को सामान्य रोजगार उनको प्राप्त हो जाएगा। इसलिए मैं ये कहता हूँ कि अगर हमें सरकार से लड़ना है तो हमारा ये अधिकार है इन चीज़ों का उत्पादन, चटनी हम बनाएं, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हम बनाएं, कंपनी न बनाए। अगर ये हो गया तो देश की कई तरह की समस्याओं का समाधान हो जाएगा और हर व्यक्ति जो है लाखपति हो जाएगा। ना कोई करोड़पति होगा, ना कोई रोडपति होगा, सब लाखपति हो जाएंगे। हम स्वस्थ भी रहेंगे, सरकार की समस्या भी टलेगी। बहुत ऐसी चीज़ें हैं, फोटो स्टेट मशीन है, एक्सरे मशीन है, स्पेक्ट्रोफोटोमीटर है, इस तरह की चीज़ें कंपनी बनाए, हमको इस पचड़े में नहीं पड़ना। हम सामान्य चीज़ें बना ले, मसाला का उत्पादन कर ले हम, दाल चावल, इस तरह की बहुत चीज़ें हैं, आप समझ रहे होंगे मेरी बात। इन चीज़ों का निर्माण उत्पादन हम करें। सरकार को अगर ये सरकार ऐसा करती है तो कोई इस देश में नहीं होगा जो बेरोजगार होगा, हर व्यक्ति के हाथ में रोजगार होगा। तो ऐसा हम कर सकते हैं, ऐसा मेरी सोच है। तो मेरा आप लोगों से निवेदन है, अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो शेयर करें, लोगों को भेजें और लोगों को जागरूक बनाएं। आपस में कोई युद्ध ना करे, लड़ाई ना करे। और लड़ाई करना है तो इस विषय पर सरकार से लड़े। और ये जो आज हमारे मन में, दिल दिमाग में फिट है कि एसी में रहना है, काला जूता पहनना है, काले कोट पहनने हैं, नौकरी करनी है और एमडी की गा, गाली सुननी है कंपनी में जाके, तो ये मानसिकता ठीक नहीं है। इस तरह से ये ठीक नहीं है। मानसिकता ये होनी चाहिए कि हम अपने परिवेश में, परिवेश के हिसाब से रह के, अपने योग्यता के हिसाब से हम रोजगार करें और सरकार हमको सुअवसर दे उस रोजगार के लिए। तो ये मानसिकता होनी चाहिए। नौकरी करने की और एसी में बैठने की जो मानसिकता है ना, ये हमें विनाश की ओर ले जा रहा है। ठीक है, तो आप लोगों से निवेदन है, धन्यवाद, नमस्ते जी।